ऑलराइट गाइस, पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था यहाँ पर किस तरह से हम लोग इटरेट कर सकते हैं पॉइंटर्स की मदद से ऑब्जेक्ट्स को। हम लोगों ने देखा था कि जो एरे बनाया हम लोगों ने ऑब्जेक्ट्स का, वो हम किस तरह से पॉइंटर्स की सहायता से एक्सेस कर सकते हैं। आज हम लोग देखने वाले हैं कि this pointer क्या होता है और this pointer का महत्व C plus plus programming में क्या है। गाइस अगर आप लोगों ने ये प्लेलिस्ट अभी तक एक्सेस नहीं करी है तो इसको यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। मैं जल्दी से अभी यहाँ पर आऊँगा और tut fifty three dot C P P file बनाऊँगा और यहाँ पर मैं बॉयलर प्लेट कोड डाल दूंगा। ये बॉयलर प्लेट कोड मैंने डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक बहुत ही सिंपल सी क्लास बनाऊँगा जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ ए, और यहाँ पर क्लास का नाम मैंने रखा है ए, और मैं कुछ इस तरह से यहाँ पर एक सेमी कॉलन लगाऊंगा और यहाँ से मैं कॉम्प्लेक्स क्लास भी कॉपी कर सकता था, लेकिन मैं बहुत ही सिंपल क्लास बनाना चाहता हूँ जिसके अंदर सिर्फ एक एलिमेंट रहने वाला है। और एक पब्लिक फंक्शन बना देते हैं जिसमें मैं क्या करूँगा कि इस डेटा को सेट करूँगा। तो मैं कहूँगा कि वॉइड सेट डेटा और मैं कहूँगा इंट ए, और उसके बाद इसकी इम्प्लीमेंटेशन अभी लिखता हूँ मैं, लेकिन यहाँ पर मैं वॉइड गेट डेटा को पहले बनाऊंगा जो कि कुछ नहीं लेगा, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा सी आउट और लिखूंगा the value of A is, और उसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूंगा ए और सेमी कॉलन लगा दूंगा। और ये करने के बाद आप लोगों ने यहाँ पर देखा कि एक एंडल और लगा देता हूँ मैं, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर देखना कि इसका ऑब्जेक्ट बना के मैं किस तरह काम करा सकता हूँ। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा a is equal to A, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को बताता हूँ। मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो ये वाला ए है इसकी वैल्यू इसके बराबर कर दो। अगर आप लोगों ने पिछले वीडियोस देखे हैं तो आप लोगों को याद होगा मैं यहाँ पर ए वन कर दिया करता था और यहाँ पर ऐसे ए वन करके इसको नाम चेंज कर दिया करता था और उसके बाद सेट किया करता था। लेकिन क्या हम ऐसे नहीं कर सकते? अगर इसका नाम सेम हो और हम रीडेबिलिटी के लिए ये रखना चाहते हैं नाम इसका, तब क्या होगा? तब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ क्या होगा। डेफिनेटली ये नहीं कामयाब हो पाएगा। मैं यहाँ पर लिख दूंगा ए ए और उसके बाद मैं लिखूंगा ए डॉट सेट डेटा, और मान लो मैंने चार सेट किया, और उसके बाद मान लो मैं यहाँ पर रन करना चाहता हूँ ए डॉट गेट डेटा को, और यहाँ पर आप लोग देखो इस प्रोग्राम को जैसे ही रन मैं करूँगा, आ, मैं वेट कर रहा हूँ, और ये देखो गार्बेज वैल्यू आई, ठीक है। तो यहाँ पर गार्बेज वैल्यू मुझे मिल गई, यानी कि ए की वैल्यू सेट नहीं हुई चार से, और प्रोग्राम में एरर भी नहीं आया। लेकिन प्रोग्राम में एरर आया क्योंकि जो वैल्यू थी वो सही नहीं थी, लेकिन यहाँ पर प्रोग्राम ने एरर डिस्प्ले नहीं किया, एक गार्बेज वैल्यू को सेट कर दिया। तो एक ही वैल्यू एक गार्बेज वैल्यू हो गई। और इस तरह के ख़तरनाक जो ऐसे एरर्स होते हैं जिसमें आपको एरर मैसेज नहीं दिखता है बट एक्चुअल में आपका जो प्रोग्राम है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, वो बहुत ख़तरनाक होते हैं। तो इसीलिए C plus plus programming के अंदर एक यूनिक कीवर्ड है जिसका नाम होता है दिस।
और ये रिप्रेजेंट करता है उस ऑब्जेक्ट को जो कि मेंबर फंक्शन को इन्वोक करता है। सबसे पहले मैं आप लोगों को इसका यूज़ बता देता हूँ। दिस एक पॉइंटर है और आप इस तरह से, जैसे हम पॉइंटर को पिछले वीडियो में यूज़ करते आ चुके हैं, आप इस तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं कि जो ऑब्जेक्ट के लिए सेट डेटा रन हो रहा है उस ऑब्जेक्ट के लिए आप क्या करें, ए को सेट कर दें बराबर इस वाले ए के। अब देखो C प्लस प्लस में क्या होता है, अगर मैं a is equal to A लिखूंगा तो प्रायोरिटी दी जाती है लोकल वेरिएबल्स को, ठीक है। लेकिन जो ए है वो क्लास वेरिएबल है, इसलिए लोकल वाला सिर्फ एक्सेस होता है, इसका कुछ यहाँ पर फ़र्क इसको नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर देखो ये जो ए है यहाँ पर ये आ गया। अगर मान लो मैं इसको फ्लोट ए कर दूँ, ठीक है, मान लो, मान लो इसको फ्लोट ए कर दूँ, तो देखो जब मैं इस पर अपना एरो लेकर जा रहा हूँ तो ये फ्लोट ए आ रहा है। हालांकि लॉजिकली वो गलत होगा, बट मैं जस्ट आपको ये बताना चाहता था कि C प्लस प्लस के अंदर सबसे ज़्यादा महत्व दिया जाता है लोकल वेरिएबल्स को, ठीक है। और ये जो इंट ए है ये क्लास वेरिएबल है। इस प्रोग्राम को अगर मैं रन करूँ तो आप देखो the value of A is four आ गया है, यानी कि set data with value of four execute हो चुका है सक्सेसफुली, और गेट डेटा वैल्यू जो कि ए की फोर है वो प्रिंट कर पा रहा है सक्सेसफुली। तो क्या दिस पॉइंटर का सिर्फ इतना सा यूज़ है? अब दिस पॉइंटर क्या होता है, दिस कीवर्ड क्या होता है, इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ this is a keyword which is a pointer which points to the object which is being created, ठीक है, और या फिर which is being created या which invokes the member function. अब आप लोग कहोगे कि क्यों दिस क्यों यूज़ करते हैं, ये तो मैं आराम से वेरिएबल का नाम चेंज करके कर सकता था, तो इस चीज़ के लिए क्या दिस को बनाया गया है? लेकिन दिस का सिर्फ यही यूज़ नहीं है, दिस का एक यूज़ ये भी है कि अगर आप रिटर्न करना चाहते हैं वो ऑब्जेक्ट जिसके लिए ये मेंबर फंक्शन रन कर रहा है, अब मान लो आप इस ऑब्जेक्ट को रिटर्न करना चाहते हो तो आप कैसे करोगे रिटर्न, आपके पास कोई तरीका नहीं है। This is the only way, यानी कि जो दिस कीवर्ड है इसकी मदद से आप रिटर्न कर सकते हो। आप लिख सकते हो रिटर्न दिस और आपको मिल जाएगा वो पॉइंटर जो कि पॉइंट कर रहा है उस ऑब्जेक्ट की तरफ जो कि जिसने कि इस मेंबर फंक्शन को कॉल किया है। अब आप लोगों को मालूम है कि जो मेंबर फंक्शंस हैं वो कॉल होते हैं किस तरह से, वो आपके कॉल किए जाते हैं किसी ना किसी ऑब्जेक्ट के सहायता से, ठीक है। तो जो भी ऑब्जेक्ट की सहायता से वो इन्वोक हो रहे हैं, वो जो भी ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट का जो पॉइंटर है, यानी कि उस ऑब्जेक्ट को जो पॉइंटर पॉइंट कर रहा है उसको अगर आप लोग रिटर्न करना चाहते हैं तो आप दिस करके रिटर्न कर सकते हैं। कभी भी हम यहाँ पर ये एरो ऑपरेटर यूज़ करते हैं, हम पॉइंटर पे यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर पिछले वीडियो में ही चले जाएं हम लोग तो यहाँ पर देखो हमने एरो ऑपरेटर यूज़ किया है पॉइंटर पर, ठीक है। तो दिस भी एक पॉइंटर है जो कि उस ऑब्जेक्ट पर पॉइंट करता है जिसने मेंबर फंक्शन को कॉल किया, ठीक है। अब ये ए तो एक टेम्पलेट है, ठीक है, ए तो एक टेम्पलेट है।
ए टेम्पलेट की सहायता से कुछ ऑब्जेक्ट्स बन रहे हैं। उन ऑब्जेक्ट्स, वो सारे अलग अलग ऑब्जेक्ट्स हैं, अलग अलग ऑब्जेक्ट्स आ आकर इस सेट डेटा को कॉल करेंगे। किस वाले ऑब्जेक्ट ने कॉल किया वो दिस है। तो हो सकता है मैं यहाँ पर रिटर्न कर सकूँ। मैं अगर एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करना चाहता हूँ तो मैं रिटर्न भी कर सकता हूँ। अब अगर मैं ए डॉट सेट डेटा ये ना करके सेट डेटा से रिटर्न कर दूँ वो ऑब्जेक्ट जिसने कॉल किया सेट डेटा को, तो मुझे रिटर्न दिस लिखना पड़ेगा। तो एक यूज़ ये होता है दिस पॉइंटर का। लेकिन यहाँ पर आप लोग बस इतना समझ लो, जितना मैंने अभी बताया आप लोगों को, कि दिस पॉइंट करता है उस ऑब्जेक्ट की तरफ जिसने उसको एग्जीक्यूट किया मेंबर फंक्शन को जिसके अंदर आप हैं, ठीक है। सो यहाँ पर हम लोगों ने अभी तक दिस को देखा नहीं था क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी हम लोग जो दिस है उसको यूज़ कर रहे थे, इम्प्लिसिटली यूज़ कर रहे थे, एक्सप्लिसिटली हम लोगों ने कॉल नहीं किया था। तो उस ऑब्जेक्ट की जो ए वैल्यू है, यानी कि ये जो ए वैल्यू है ऑब्जेक्ट की, वो हम सेट कर रहे थे सिर्फ a is equal to A one करके। अगर मैं इसको ए वन कर देता तो a is equal to A one करके हम सेट कर रहे थे, तो हम लोग इम्प्लिसिटली दिस पॉइंटर ही कॉल कर रहे थे। बस ये है कि हम लोगों को दिखाई नहीं दे रहा था क्योंकि सी सपोर्ट करता है ईजी सिंटेक्स, आप डायरेक्टली जो है असाइन कर सकते हो, a is equal to A one कर सकते हो, और C प्लस प्लस जो है वो इस चीज़ को बहुत ही अच्छी तरह से सपोर्ट करता है, ठीक है। तो इसीलिए हम लोगों को इतनी प्रॉब्लम नहीं हुई थी। अब यहाँ पर हो सकता है कि आप सेट डेटा जो कर रहे हो, आप रिटर्न करना चाहो वो ऑब्जेक्ट जिसका डेटा आपने सेट किया, तो, तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ ए एम परसेंट और उसके बाद सेट डेटा, और यहाँ पर ए एम परसेंट हम लोगों ने पढ़ा था रेफरेंस वेरिएबल में, मैं आप लोग को बता रहा हूँ। लेकिन अगर मैं यहाँ पर रिटर्न करना चाहता हूँ एक ए ऑब्जेक्ट, तब मैं इसका इस्तेमाल करूँगा और मैं लिख दूंगा यहाँ पर रिटर्न स्टार दिस, ठीक है। तो मैं इस तरह से इसको रन करूँगा तो देखो the value of A is four लिख कर आ रहा है। लेकिन अब ये जो सेट डेटा है ये रिटर्न क्या कर रहा है, ये मुझे रिटर्न कर रहा है एक ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर रहा है जिस पर मैं जिस पर मैं डॉट गेट डेटा ऐसे ही लगा सकता हूँ, ठीक है। तो सेट डेटा मुझे दे रहा है यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट जिस पर मैं डॉट गेट डेटा लगा सकता हूँ और मुझे डॉट गेट डेटा एक्सप्लिसिटली लगाने की ज़रूरत नहीं है। I hope आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा रेफरेंस वेरिएबल वाला वीडियो नहीं देखा है, रिवाइज़ करना चाहते हो, भूल चुके हो, तो आप लोग इस प्लेलिस्ट में जाकर वापस से उसको रिवाइज़ करके आ सकते हो। मैंने रेफरेंस वेरिएबल के बारे में बताया है। लेकिन बस यहाँ पर इतना है कि जब आप इस तरह की डिक्लेरेशन को यूज़ करते हो तब होता क्या है कि आप ये जो रिटर्न वैल्यू है इसकी, इसको आप लोग एल एच एस में भी यूज़ कर सकते हो, लेफ्ट हैंड साइड में भी यूज़ कर सकते हो। और ये जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है तो मैं इसको वापस से वॉइड कर दूंगा। मैं यहाँ पर इस तरह से ये चीज़ नहीं करना चाहता, मैं इसको वापस से वॉइड कर दूंगा। लेकिन I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि दिस पॉइंटर क्या होता है। तो दिस पॉइंटर पॉइंट करता है उस ऑब्जेक्ट पर जिसने कि मेंबर फंक्शन को कॉल किया, उस ऑब्जेक्ट पर पॉइंट करेगा जिसने मेंबर फंक्शन को कॉल किया। अगर आप उस ऑब्जेक्ट को रिटर्न करना चाहते हो तो आप रिटर्न दिस लिख सकते हो और वो जो है रिटर्न हो जाएगा वो ऑब्जेक्ट जिसने भी मेंबर फ़ंक्शन को कॉल किया। और कभी भी आप लोगों को जो इस तरह के फ़ंक्शंस जो आप बनाते हो मेंबर फ़ंक्शंस, उसमें आप लोगों को आर्ग्यूमेंट के जो नाम है यहाँ पर उनको और जो क्लास वेरिएबल्स के नाम है इनको सेम रखना है, तो आप लोग सेम रख सकते हो और दिस पॉइंटर का इस्तेमाल कर सकते हो। और आपका प्रोग्राम बहुत ही क्लियरली इस चीज़ को डिपिक्ट करेगा कि क्या चीज़ कहाँ पर आ, मतलब सेट आप लोग कर रहे हो। अब जैसे मान लो कोई चीज़ एज है मान लो, तो एज को आप एज ही कहना चाहोगे, एज को एज वन कहना नहीं चाहोगे प्रोग्राम में, तो आप एज वन ही कह सकते हो और आप क्लास वेरिएबल एज को सेट कर सकते हो age with the help of this, आप दिस एज करके इज इक्वल टू एज कर सकते हो। सो आई होप कि ये चीज़ जो है आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने यार इस प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया तो कर लेना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना अगर आप लोगों को ये वीडियोस अच्छे लग रहे हैं। और अगर आप लोगों ने इस प्लेलिस्ट को शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरी हेल्प करें और मुझे इस प्लेलिस्ट को शेयर करके दें अपने दोस्तों के साथ। आप लोग इसको व्हाट्सएप ग्रुप पे अपने दोस्तों के और अपने क्लासमेट्स के, अपने ऑफिस मेट्स के WhatsApp group, Facebook group, Telegram इधर उधर डाल सकते हो। आई होप कि आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.